Hello guys, again welcome you all to my YouTube channel Coding Pedia. Guys आज की वीडियो में मैं आपको एक इंपॉर्टेंट टॉपिक बताने वाला हूँ रिलेटेड टू एएनएम चैप्टर, ठीक है। गाइज आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप आइडेंटिफाई करोगे कि हमारा जो पेशेंट है वो न्यू है या एस्टेब्लिश्ड है। बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे भी हैं गाइज जिनको यही नहीं पता कि कैसे हम फाइंड आउट करेंगे कि हमारे सिनारियो में जो क्वेश्चन है, मतलब वहाँ पे हमें कैसे पता चलेगा कि हमारा जो पेशेंट है वो न्यू है या एस्टेब्लिश्ड है। तो आज की वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ, विद एग्जांपल विद क्वेश्चंस में समझाऊंगा कि हमारा पेशेंट न्यू है या एस्टेब्लिश्ड है, ठीक है। मैंने यहाँ पे कुछ कीवर्ड्स भी बताए हुए हैं, लाइक कुछ पॉइंट्स बताए हुए हैं। जैसे मान लो पेशेंट पहली बार आता है, इनिशियल विजिट होता है, तो हमारा वो क्या जाएगा, न्यू पेशेंट में जाएगा, ठीक है। अगर मान लो पेशेंट की इनिशियल विजिट है या डॉक्टर पहली बार पेशेंट को देख रहा है तो वो हमारा न्यू में जाएगा। विद पॉइंट्स गाइस सारा कुछ ना मैं आपको वीडियो में समझाऊंगा, जिससे आपको ईजिली आइडिया भी लगेगा कि कैसे आप समझोगे कि पेशेंट न्यू है या एस्टेब्लिश्ड है। सारी चीज़ें आज की वीडियो में आपको मिलेंगी। बस रिक्वेस्ट है वीडियो को पूरा देखिएगा, इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी भी हैं जो आपको नई भी लगेंगी और आपके लिए इंपॉर्टेंट भी रहेंगी। सो रिक्वेस्ट मेरा बस यही है गाइस कि वीडियो को पूरा देखिएगा, जिससे आपको एक आइडिया भी लगेगा और आपको ईजिली ये समझ में भी आ जाएगा कि हमारा कौन से टाइम पे पेशेंट न्यू होता है, मतलब क्या-क्या सर्कमस्टांसेस होते हैं जहाँ पे हमारा पेशेंट न्यू है, क्या-क्या सर्कमस्टांसेस हैं जहाँ पे हमारा पेशेंट एस्टेब्लिश्ड है। तो विद क्वेश्चंस हम देखेंगे। बस रिक्वेस्ट है वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, ठीक है। अगर आपको cpc रिलेटेड नोट्स या कुछ भी चाहिए तो आप मेरे, तो आप मुझे मेरे Mail ID पे कनेक्ट भी कर सकते हो, ठीक है, जो कि मैं वीडियो में ऑलरेडी देता ही हूँ अपना Mail ID, तो वहाँ पे आप मुझे कनेक्ट कर सकते हो फॉर cpc क्वेश्चंस एंड जो भी आपकी क्वेरीज हैं उससे रिलेटेड। तो गाइज़ आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है, रिक्वेस्ट है कि पूरा वीडियो देखिएगा। तो without doing any further delay let's get started. Hello guys, आज की वीडियो में हम जो बात करने वाले हैं वो बात करेंगे न्यू वर्सेस एस्टेब्लिश पेशेंट की, ठीक है। तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपका पेशेंट कौन-कौन से सर्कमस्टांसेस में न्यू होगा, कौन-कौन से सर्कमस्टांसेस में वो एस्टेब्लिश होगा, ठीक है। आज की वीडियो में हम ये डिटेल में देखने वाले हैं, ठीक है गाइस। अगर आप बुक में देखोगे तो बुक में आपको ये ट्री दिया हुआ है, तो आप इस ट्री से भी समझ सकते हो कि आपके कौन से टाइम पे पेशेंट न्यू होगा और कौन से टाइम पे एस्टेब्लिश्ड होगा। बट क्या है कि यहाँ पे कभी-कभी स्टूडेंट्स को कन्फ्यूज़न रहता है, तो आपको ईजी तरीका बताने के लिए क्या है, मैंने कुछ पॉइंट्स बनाए हैं जिनको आपको देख के समझ में आना चाहिए कि पेशेंट न्यू कब है और एस्टेब्लिश कब है। उससे पहले मैं आपको न्यू पेशेंट एस्टेब्लिश पेशेंट की डेफिनेशन बता देता हूँ, ठीक है। न्यू पेशेंट क्या है और एस्टेब्लिश पेशेंट क्या है यहाँ पे दे रखा है, ठीक है। तो a patient who has not receive any professional service from the physician और another physician, non physician practitioner of the same speciality who belongs to the same group of practice within past 3 year. तो ये डेफिनेशन होती है हमारी किसकी, न्यू पेशेंट की। मतलब ये है कि अगर मान लो कोई भी पेशेंट डॉक्टर के पास जा रहा है, ठीक है, और उसने 3 साल में कभी भी उस डॉक्टर से या उसकी स्पेशलिटी के डॉक्टर से कभी भी सर्विस नहीं ली है, तो उस टाइम पे हमारा पेशेंट क्या होता है, वो न्यू होता है, ठीक है। एस्टेब्लिश में दे रखा है a patient who has been seen within past 3 year, मतलब कोई भी पेशेंट है, लाइक जैसे मान लो कोई भी पेशेंट ऑर्थोपेडिक डॉक्टर के पास जा रहा है और विद इन 3 ईयर दोबारा जा रहा है पेशेंट डॉक्टर के पास, मतलब सेम स्पेशलिटी के पास में या उसी डॉक्टर के पास में, तो आपका क्या है, पेशेंट वो एस्टेब्लिश में जाता है, ठीक है गाइस।
अगर तीन साल से ज़्यादा में जाएगा तो वो हमारा न्यू हो जाता है, अगर विद इन थ्री ईयर्स जाता है तो वो हमारा इस्टेब्लिश में होता है, ठीक है गाइस। अब देखो यहाँ पे मैंने जैसा मैंने स्टार्टिंग में बताया आपको पॉइंट्स बनाए हैं जिनको आपको देखना पड़ेगा और काफ़ी ईजिली समझ में आ जाएगा इससे कि आपका पेशेंट न्यू किन सर्कमस्टांसेस में होगा और स्टैब्लिश किसमें होगा, ठीक है। तो देखो पहला पॉइंट दे रखा है इनिशियल विजिट टू फिजिशियन और डॉक्टर। अगर पेशेंट की इनिशियल विजिट है किसी भी फिजिशियन के लिए या डॉक्टर के लिए तो उस टाइम पे हमारा वो कौन सा पेशेंट होगा, न्यू पेशेंट होगा, ठीक है। अगर मान लो कोई भी हेल्थ केयर प्रोफेशनल या डॉक्टर या फिजिशियन पेशेंट को पहली बार देखेगा तो वो भी हमारा किसमें जाता है, न्यू पेशेंट में जाता है, ठीक है। तीसरा पॉइंट दे रखा है doctor physician seen the patient earlier but after three year. देखो मैंने आपको स्टार्टिंग में डेफिनेशन बताया था, अगर मान लो डॉक्टर एक्स है, ठीक है, इसने मान लो पेशेंट वाई को देखा है, ठीक है, और अब डॉक्टर एक्स पेशेंट वाई को चार साल में देख रहा है या मान लो तीन साल के बाद में देख रहा है, तो वो हमारा किसमें जाता है, न्यू पेशेंट में जाता है, ठीक है, न्यू पेशेंट। न्यू चौथा पॉइंट देखो यहाँ पे दे रखा है patient is coming for second opinion. अगर मान लो कोई भी पेशेंट अपना सेकंड ओपिनियन के लिए आता है डॉक्टर के पास में, ठीक है, खुद से, और वो न्यू स्पेशलिटी का डॉक्टर हो सकता है या किसी के पास में हो सकता है, तो उस टाइम पे भी हमारा पेशेंट क्या होगा, वो न्यू होगा, ठीक है। देखो गाइस ये सारी चीज़ें ना विद एग्जाम्पल समझाऊंगा मैं आपको कि आपको इनको कैसे अप्लाई करना है, ठीक है। लास्ट पॉइंट देखो यहाँ पे दे रखा है doctor X seen the patient earlier but now patient is coming to the doctor Y but doctor Y is not of same speciality, ठीक है, जैसा कि हमारा डॉक्टर एक्स है, so the patient will be new. देखो यहाँ पे कहने का मतलब क्या है गाइस, सिंपल सिंपल समझो। अगर मान लो डॉक्टर एक्स है, डॉक्टर एक्स हमारा क्या है, ऑर्थोपेडिक है, ठीक है। अगर अभी देखो दोबारा पेशेंट आ रहा है डॉक्टर वाई के पास में, ठीक है, बट ये ऑर्थोपेडिक नहीं है, ये सर्जन है, है ना, और ये तीन साल के अंदर ही आ रहा है, ठीक है, तो हमारा जो पेशेंट होगा वो क्या होगा, न्यू होगा, मतलब सेम स्पेशलिटी के डॉक्टर के पास में नहीं आएगा ना, दूसरे स्पेशलिटी के डॉक्टर के पास में आएगा, तो उस टाइम पे हमारा पेशेंट क्या होगा, न्यू होगा। आगे बात समझ में। अभी देखो स्टेब्लिश के लिए यहाँ पे कुछ कीवर्ड्स दे रखे हैं मैंने, तो देखो यहाँ पे क्या होता है आपके सिनारियो में कभी-कभी तो डायरेक्ट मिलेगा कि आपका पेशेंट स्टेब्लिश्ड है, तो आप उसे समझ जाइएगा हमारा पेशेंट स्टेब्लिश्ड है यहाँ पे, ठीक है। दूसरा पॉइंट यहाँ पे दे रखा है patient is seen by the doctor twice और more than that within three year interval of time. यहाँ पे तो देखो सिंपल चीज़ वही है कि मान लो डॉक्टर एक्स ने पेशेंट को आज देखा, ठीक है, डे वन में देख लिया, और देखो डॉक्टर एक्स ही पेशेंट को तीन साल के अंदर दोबारा देख रहा है या तीसरी बार देख रहा है, तो वो हमारा किसमें जाता है, स्टेब्लिश में जाता है, ठीक है। तीसरा पॉइंट दे रखा है यहाँ पे patient is seen by doctor X but now within three interval of time doctor Y is seeing the patient but doctor Y is of same speciality. देखो यहाँ पे कहने का मतलब क्या है कि मान लो डॉक्टर एक्स हमारा ऑर्थोपेडिक है, ठीक है, और डॉक्टर वाई यहाँ पे हमारा क्या है, सेम स्पेशलिटी का है, ऑर्थोपेडिक है, ठीक है, और वो हमारा क्या है, तीन साल के अंदर देख रहा है उसी पेशेंट को, सेम पेशेंट को, ठीक है, तो हमारा पेशेंट क्या होगा वहाँ पे, स्टेब्लिश्ड होगा, मतलब सेम स्पेशलिटी का डॉक्टर देखेगा पेशेंट को तो हमारा क्या जाता है, हमारा जाता है एस्टेब्लिश पेशेंट, ठीक है। अब देखो चौथा पॉइंट दे रखा है, patient is seen by the primary care physician. देखो यहाँ पे कहने का मतलब है, जैसे मान लो कोई भी डॉक्टर एक्स है या मान लो कोई ऑर्थोपेडिक डॉक्टर है और within three interval of time doctor जो है हमारा एक्स, उसका प्राइमरी केयर फिजिशियन पेशेंट को देखेगा, तो वहाँ पे भी हमारा कौन सा जाएगा, एस्टेब्लिश पेशेंट। मतलब कि प्राइमरी केयर फिजिशियन अगर मान लो देखता है पेशेंट को डॉक्टर का, तो उस टाइम पे हमारा क्या जाता है, पेशेंट एस्टेब्लिश जाता है, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अभी ना मैं आपको कुछ क्वेश्चन दिखा देता हूँ जिससे आपको डायरेक्ट समझ में आएगा कि हमारा पेशेंट एस्टेब्लिश्ड है या न्यू है, ठीक है। तो देखो पहला क्वेश्चन देखो, अब forty five year old patient is establish. देखो यहाँ तो डायरेक्ट गिवन है, ठीक है। तो हमारा पेशेंट यहाँ पे क्या हो गया, पहले क्वेश्चन में एस्टेब्लिश, ठीक है। यहाँ पे केवल मैं आपको यही बताऊंगा कि आपका पेशेंट एस्टेब्लिश्ड है न्यू है, ठीक है। तो पहले क्वेश्चन में हमारा पेशेंट क्या हुआ, एस्टेब्लिश्ड हुआ, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन पढ़ो, दूसरा क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है, sixty three year old man is coming for second opinion for his sleep apnoea, he has had it for two years. मतलब इसको जो एपनिया प्रॉब्लम है, स्लीप एपनिया वाली, वो दो साल से है, ठीक है। बट अभी जो पेशेंट आया है वो सेकंड ओपिनियन के लिए आया है, ठीक है। और आप अगर सिनारियो में देखोगे तो कहीं भी ऐसा मेंशन नहीं है कि डॉक्टर ने इस पेशेंट को पहले देखा है। पेशेंट किसके लिए आया है यहाँ पे, सेकंड ओपिनियन के लिए आया है, ठीक है। किस चीज़ का, स्लीप एपनिया का, जो कि उसको दो साल से है, ठीक है। तो इसलिए हमारा यहाँ पे पेशेंट क्या होगा, न्यू होगा। देखो यहाँ पे मैंने दे भी रखा है, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन पढ़ा आपने, तीसरे क्वेश्चन में देखो यहाँ पे एक चीज़ दे रखी है, a fifty five year old patient is coming to see her primary care physician, ठीक है। अब यहाँ पे दे रखा है ना डायरेक्ट कि पेशेंट जो है वो प्राइमरी केयर फिजिशियन के पास में आया है, किसी भी डॉक्टर के, ठीक है। तो यहाँ पे हमें समझ जाना चाहिए कि हमारा पेशेंट क्या है, एस्टेब्लिश्ड है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे समझ में आ गया, मैंने आपको कीवर्ड भी बताया था, अगर डॉक्टर का प्राइमरी केयर फिजिशियन पेशेंट को देखता है, ठीक है, तो उस टाइम पे क्या है, हमारा पेशेंट क्या होगा, एस्टेब्लिश्ड होगा, ठीक है गाइस। और यहाँ पे देखो कहीं भी ऐसा भी मेंशन नहीं है कि जो पेशेंट है हमारा वो चार साल के बाद में आया प्राइमरी केयर फिजिशियन के पास में, ठीक है। तो इसलिए हमारा यहाँ पे क्या है, पेशेंट एस्टेब्लिश्ड होगा, ठीक है गाइस। आई होप आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन पढ़ा आपने। इस क्वेश्चन में देखो इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, आपको ये देखना पड़ेगा कि पेशेंट न्यू है या एस्टेब्लिश है। जिसकी हम बात कर रहे हैं आज की वीडियो में, हम वही चीज़ देख रहे हैं कि हमारा पेशेंट न्यू कब है और एस्टेब्लिश कब है, ठीक है।
देखो फोर्थ वाला क्वेश्चन पढ़ो, sixty year old women is seeking help to quit smoking, ठीक है। She makes an appointment to see doctor lung for initial visit, ठीक है। तो यहाँ पे आपको समझ में आ गया कि जो उसने जो अपॉइंटमेंट लिया है वो इनिशियल विजिट के लिए लिया है, मतलब वो पहली बारी डॉक्टर से मिलने आ रही है जो पेशेंट है हमारी, ठीक है। तो इसलिए हमारा पेशेंट क्या है यहाँ पे, न्यू होगा, ठीक है गाइस। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
लास्ट क्वेश्चन देखो, यहाँ पे लिखा हुआ है a twenty five year old female presented to a physician office complaining of her persist abdominal pain, the patient is new to the practice. यहाँ पे तो देखो डायरेक्ट दे रखा है, प्रैक्टिस के लिए पेशेंट न्यू है, मतलब कि पहले कभी भी पेशेंट को देखा नहीं गया है, वो न्यू है, तो दैट मीन्स हमारा पेशेंट क्या होगा, न्यू होगा, ठीक है। इससे तो डायरेक्ट ही पता चल गया। तो इस तरीके से आप समझ सकते हो कि हमारा पेशेंट इस्टेब्लिश कब होगा और न्यू कब होगा, ठीक है गाइज। जो मेन चीज़ है आपके ये जो पॉइंट्स हैं जो मैंने आपको स्टार्टिंग में दिए हुए हैं, ठीक है, आपको कैसे पता चलेगा कि न्यू है एस्टेब्लिश्ड है, तो देखो ये जो पॉइंट्स हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर आप इन पॉइंट्स को समझ जाओगे, ठीक है, मैंने वैसे आपको बता दिया है, आपको समझ में भी आ गया होगा, तो आपको ईजिली समझ में आ जाएगा कि आपका पेशेंट सिनारियो में है वो स्टेब्लिश्ड है या न्यू है। तो इन कीवर्ड्स को देखो बस और आपको चीज़ें ईजिली समझ में आ जाएंगी, ठीक है गाइज। और आई होप आपको समझ में आया होगा कि कौन-कौन से सर्कमस्टांसेस में आपका पेशेंट न्यू रहता है, ठीक है, कौन-कौन से में स्टेब्लिश रहता है। तो गाइज आज की वीडियो में केवल इतना ही। If you like my video please hit the like button, share and subscribe my channel for further videos related to cpc exam. Thank you guys.